नमस्कार दोस्तों, Puja Shakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है गृहस्थी से जुड़ी कुछ ऐसे शगुन और अपशगुन जिनके बारे में शायद ही आपको ज्ञान होगा। ये छोटी-छोटी दिखने वाली वस्तुएं हमारे जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण किरदार भी निभाती हैं तथा ये जीवन में कई महत्वपूर्ण मोड़ भी लेकर आती हैं। शगुन जो होते हैं शुभ फल देते हैं, वहीं अपशगुन इंसान को आने वाले संकटों के लिए सावधानी देते भी हैं तथा सावधान करते भी हैं। आज हम बात करेंगे शगुन शास्त्र के कुछ ऐसे अध्यायों के बारे में जिनमें हमें आसानी से पता लगता है कि हमारे जीवन में किस प्रकार के संकट जो हैं आने वाले हैं। सबसे पहले आज हम बात करेंगे सुहागन महिलाओं के सबसे प्रिय सिंदूर की। सिंदूर का लगाते समय ज़मीन पर बार-बार गिरना धन की हानि को दर्शाता है। ये दर्शाता है उनके पति के भविष्य में बहुत ही जल्दी जो है धन हानि होने वाली है। वहीं कर्ज की स्थिति को भी ये दर्शाता है। परंतु क्या आप जानते हैं सिंदूर लगाते समय उनकी नाक पर गिरना ये दर्शाता है कि नाक पर अगर सिंदूर गिर गया है तो उनके विवाह में कुछ बहुत ही खूबसूरत मोड़ आने वाला है तथा साथ ही साथ ये दर्शाता है कि उन्हें बहुत जल्द कोई सरप्राइज मिलने वाला है। नाक पर सिंदूर गिरना सुहागन स्त्रियों के लिए सौभाग्य की निशानी भी माना जाता है। ऐसा कहा जाता है नाक पर अगर सिंदूर गिरता है तो शगुन शास्त्र के अनुसार विवाहिता को कोई बहुत ही बड़ी खुशखबरी उनके पति द्वारा बहुत ही जल्दी मिलने वाली है। ये तो हो गई सुहागन स्त्रियों के प्रिय सिंदूर के गिरने तथा ना गिरने के कुछ शगुन तथा अपशगुन। इसके अलावा भी गृहस्थी में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जिन पर ध्यान देना सभी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हम यहाँ बात करेंगे हमारे दैनिक जीवन में आने वाली छोटी-छोटी चीज़ें जो कि शगुन शास्त्र या भारतीय ज्योतिष शास्त्र के, के अंदर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण किरदार भी निभाती हैं तथा इनका सीधा-सीधा प्रभाव हमारे जीवन पर भी पड़ता है। अगर हमारे हाथ से नमक गिरता है तो इस पर हम पहले भी बहुत बड़ा वीडियो बना चुके हैं, परंतु क्योंकि आज यहाँ बात चल रही है शगुन तथा अपशगुन की, तो इसके बारे में चर्चा करना भी बहुत ज़रूरी होगा। तो शुक्र और चंद्रमा के कमज़ोर होने का संकेत ये आपको देता है। शुक्र क्योंकि यह वैवाहिक तथा भौतिक दोनों के लिए ही काफ़ी कारगर ग्रह माना जाता है, तो नमक अगर गिरता है तो कहीं ना कहीं शुक्र तथा चंद्रमा जो कि आपके मस्तिष्क का कारक माना जाता है कमज़ोर होते हैं। यदि आपके हाथ से काली मिर्ची बिखर जाती है तो निकटतम संबंधी से आपके संबंध जो हैं खराब होने वाले। तो कोई ऐसा व्यक्ति जो कि आपके दिल के बहुत खास होता है, बहुत प्रिय होता है, खास तौर पर ये प्रेमी तथा प्रेमिका के लिए जोड़ा जाता है। अगर आपके हाथ से काली मिर्च ज़मीन पर गिरती है तो आपके प्रेमी या प्रेमिका के साथ संबंध बहुत ही जल्दी बिगड़ने का संकेत ये देता है। इसके अलावा गेहूं, चावल या अन्य खाद्य सामग्री का बिखरना या गिरना भी बहुत ही ज़्यादा अपशगुन माना जाता है। अनाज का गिरना देवी अन्नपूर्णा तथा देवी लक्ष्मी के रुष्ट होने का सूचक होता है। अगर जाने अनजाने में आपसे अनाज गिर जाता है तो कृपया उसी समय प्रणाम करें तथा क्षमा मांगे, क्योंकि जाने अनजाने में की गई गलती की क्षमा मांग लेना ही शुभ होता है। अगर आपके अनाज के कारण आपको दुख मिले या माता लक्ष्मी या माता अन्नपूर्णा अगर आपसे रुष्ट हो जाए तो आपका जीवन बहुत ही ज़्यादा दुख भरा हो सकता है। तो जाने अनजाने में भी हमें अनाज का निरादर कभी नहीं करना चाहिए। भोजन केवल उतना ही बनाएं जितना कि आप सभी सदस्य खा सकें। अन्न चाहे भोजन को फेंक देना बहुत ही ज़्यादा आपके घर में दुर्भाग्य लेकर आता है। अगर बचा हुआ भोजन रहता है तो कृपया तो पहले ज़्यादा आप भोजन ना ही बनाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि ऐसा करने पर आपके घर में दरिद्रता निश्चित ही तौर पर आती है तथा ऐसा कहा जाता है बचा हुआ भोजन फेंकने से आपके घर में दुर्भाग्य भी बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है। खाने का तेल अगर आपके हाथ से गिरता है तो ये भी शुभ नहीं माना जाता है। ये इस बात का सूचक होता है कि परिवार पर कोई बहुत बड़ा कर्ज आने वाला होता है या घर में दरिद्रता का भी संकेत माना जाता है। पूजा करते समय यदि पूजा की सामग्री या आरती की थाली नीचे गिर जाए तो ये बहुत ही बड़ा अपशगुन माना जाता है। पूजा स्वीकार नहीं होती है, ऐसा शास्त्रों में लिखा गया है। ये कहीं ना कहीं देवी देवताओं के रुष्ट होने की निशानी मानी जाती है, ऐसा कहा जाता है। उस समय पर आपसे पूजा में कोई ऐसी गलती हुई है जो देवी देवता स्वीकार नहीं कर रहे हैं। यहाँ आने वाले समय में किसी विपत्ति के आने का संकेत भी माना जाता है। पूजा के दौरान दिए का बुझना भी बहुत अशुभ माना जाता है, परंतु दिया अगर हवा की झोंक से बुझ जाए या किसी और अन्य कारण से बुझ जाए तो निश्चित हो जाइए आप, ऐसा कोई भी या घबराने की बात नहीं है, क्योंकि दिया कई बार कई ऐसी वजहों से भी बुझ जाता है जो जाने अनजाने हो जाती हैं। तो कृपया उसी समय पर भगवान से या आपके इष्ट देवता से क्षमा मांगिए। अब यहाँ पर बात करेंगे शगुन शास्त्र के अनुसार धन के सूचना की। जी हाँ, अगर आप घर से बाहर जाते हैं या आप कपड़े पहनते हैं उस समय पर आपकी जेब में से सिक्के गिरते हैं या खनकते हैं तो ये धन की सूचना देते हैं, ऐसा माना जाता है। ऐसा होने पर या आपको ज़मीन पर कहीं अ, सिक्का मिल जाता है या रुपया मिल जाता है तो आने वाले भविष्य में आपको कोई बहुत बड़ा धन लाभ होने वाला है, क्योंकि धन का सूचना जो है इन्हीं संकेतों से हमें प्राप्त होती है कि आपकी जेब से एकदम से सिक्का गिर जाए या रास्ते पर आपको पड़ा हुआ धन मिल जाए, अनजाना धन मिल जाए, यानी कि निकटतम भविष्य में आपको कोई बहुत बड़ा लाभ होने वाला होता है। इसके अलावा ये धन प्राप्ति के योग को भी दर्शाता है। इसी प्रकार यदि किसी लेन देन करते समय भी आपके हाथ से पैसे छूट जाते हैं, ज़मीन पे गिर जाते हैं, देते समय उनके हाथ से पैसे गिर जाते हैं और ज़मीन पर गिर जाते हैं, तो मान लीजिए बहुत शुभ संकेत हैं। ये जो संकेत होते हैं बहुत ही ज़्यादा धन लाभ के सूचक माने जाते हैं। आप इन संकेतों को देखकर भी जो है अनुमान लगा सकते हैं कि धन की सूचना आपको प्राप्त होने वाली है। कई बार ऐसा होता है हम सोचते नहीं हैं, परंतु कहीं ना कहीं से हमें पैसे जो है मिल जाते हैं, परिवार के सदस्यों से, किसी और अन्य व्यक्ति से भी हमें जो है धन मिल जाता है। तो ये भी इस बात की सूचना होती है कि माता लक्ष्मी की कृपा बहुत जल्दी आप पर बनने वाली है। अब यहाँ पर बात करेंगे कैसे संकेत की जो कि आम ही हमारे घरों में देखा जाता है, वो है दूध का गिरना या उबलना, जब ठंडा दूध किसी ग्लास या बर्तन से गिर जाता है, उदाहरण के लिए यदि किसी की लात दूध के बर्तन पर लग जाती है या हाथ से जो है दूध का बर्तन छूट जाता है, आप किसी को दूध देते हैं और उस समय पर उनके हाथ से वो जो ग्लास है वो गिर जाता है, तो ये बहुत बड़ा अपशगुन माना जाता है। लेकिन उबलते हुए दूध का बर्तन ज़्यादा समय गैस पर भी पड़ा ना रहने दे। जैसे कि दूध उबल गया है तथा वो बर्तन के चारों तरफ लगकर जल चुका है, उसके बाद भी अगर वो गैस पर रखा रहेगा तो ये भी आपके घर में शुक्र की कमी को दर्शाता है, दर्शाता है पारिवारिक मतभेद को, ये दर्शाता है धन हानि को। तो अगर अनजाने में ही आपके गैस पर दूध उबल चुका है तो आप कृपया उसको दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर दीजिए तथा इस बात का भी ध्यान रखें कि उसी समय जो गैस है वो भी आप जो है पूर्ण रूप से हटा दीजिए, क्योंकि अग्नि और शुक्र के मिलाप से भी जो है घातक योग बनता है। इस बारे में भी हम वीडियो पहले बहुत बड़ा एक बना चुके हैं, तो कृपया करके पहले आप वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप जब दूध ज़मीन पर कहीं गिरता है या कई बार ऐसा देखा जाता है कि दूध फट जाता है, उसके बाद हम उसे नाली में बहा देते हैं, तो कृपया करके वो कार्य भी ना करें। इसे किसी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए, यानी कि वो ज़मीन में चला जाए। आप जैसे आ, किसी नाली में या किसी गंदी जगह पर दूध को बहा देते हैं, दूध ख़राब होने के बाद, तो ये भी आपके ग्रहों को अशांत करता है। ये आप पर जो है शुक्र की कुदृष्टि बनाता है, ये आप पर जो है सभी ग्रहों की तरफ से धन हानि के संकेत, यानी कि एक तरीके से आपकी बुद्धि भ्रष्ट होने के संकेत भी आपको देता है। तो ये कार्य बिल्कुल ना करें। दूध से बनी अन्य चीज़ें भी जो होती हैं, अगर हम भोग में लगाते हैं या उसके बाद अनावश्यक तरीके से ख़रीद कर उन्हें फेंक देते हैं, तो ये भी ना करें। जैसे मावा हो गया, मिठाई हो गया, या दूध से बनी अन्य बहुत सी सामग्री होती है, जैसे पनीर हो गया, इन चीज़ों का भी कृपया दुरुपयोग ना करें या इस बात का ध्यान रखें कि दूध से बनी कोई भी चीज़ जो है गिरनी चाहिए। वहीं शक्कर का भी दुरुपयोग हमें ज़्यादा नहीं करना चाहिए। शक्कर भी गिरना बहुत अशुभ माना जाता है। शक्कर को भी सीधे-सीधे शुक्र की कृपा मानी जाती है। ऐसा कहा जाता है जब भी हम माता लक्ष्मी को भोग लगाते हैं, उनके सभी प्रिय भोग जो होते हैं वो मीठे होते हैं। तो शक्कर का भी दुरुपयोग हमें नहीं करना चाहिए। दान में शक्कर देना बहुत शुभ होता है, किसी से दान में मिलना शक्कर बहुत शुभ होता है। परंतु अगर आप शक्कर का गिरते हुए देखते हैं, उस पर उस पर पैर लग जाते हैं, हम जाने अनजाने झाड़ू से उन्हें साइड में कर देते हैं, तो ये कार्य बिल्कुल ना करें। उन्हें कृपया उठाकर जो है किसी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए, ताकि जो चींटियां हैं वही ग्रहण कर लें, उसका निरादर ना हो, डस्टबिन में ना फेंकें, नाली में ना बहाएं। अगर आप अपने दैनिक जीवन में छोटे-छोटे इन कार्यों को भी अपना लेते हैं तो अपने आप ही आपके ग्रह जो है शांत होकर आपको बहुत शुभ फल प्रदान करने लगते हैं। अब कई लोगों के मन में विचार होगा, परंतु आप ज्योतिष शास्त्र में अगर बहुत गहराई से जाएंगे तो आपको गृहस्थी गृहस्थी वास्तु से जोड़ी जाती है। वास्तु में सभी चीज़ों का अपना एक महत्व है। वास्तु में हर चीज़ को किसी ना किसी चीज़ से जोड़ा गया है। जैसे रंगों को हमारे ग्रहों से जोड़ा गया है, उसी प्रकार गृहस्थी की सभी चीज़ों को वास्तु में ग्रहों से जोड़ा गया है। आप सभी ग्रहों को जोड़कर देखते हैं, अगर आप उनके ही थोड़े-थोड़े कह सकते हैं उपाय कर लेते हैं तो आपको ना किसी नग की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही किसी आपको ज्योतिष शास्त्र में बहुत गहराई से जाने की ज़रूरत पड़ेगी। आप सिर्फ गृहस्थी से जुड़ी छोटे-छोटे उपायों को अपने दैनिक जीवन में अपनाइए, इनका उपयोग करिए तो आपके जीवन में अपने आप ही जो है सुख आने लगेगा। जैसे आप घी की बर्बादी ना करें, आप तेल की बर्बादी ना करें। तेल जो है शनि से जोड़ा गया है, घी जो है कहीं ना कहीं शुक्र की निशानी माना जाता है, शक्कर शुक्र की निशानी मानी जाती है, दूध शुक्र की निशानी मानी जाती है, हल्दी गुरु की निशानी मानी जाती है। इसी प्रकार आप छोटी-छोटी चीज़ों का निरादर ना करें, इन्हें बचा कर चलें, तभी आपकी गृहस्थी पर माता लक्ष्मी की कृपा बनेगी, आपके जीवन पर बहुत ज़्यादा धन का आगमन शुरू होने लगेगा। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए तथा Puja Shakti चैनल में फिर से आने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।